बता कुछ पूछ भाई से क्या पूछना है?
ਕਿਵੇਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੇ ਸੀ ਅਨਮੋਲ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ?
मैंने अ, कभी भी अपनी क्लासेस नहीं मिस की और कोई टेस्ट नहीं मिस किया। मैं अपनी क्लासेस पर पूरा फोकस करता था और जो उनमें पढ़ाया जाता था उन्हें घर आकर अच्छे से रिवाइज़ करता था।
ਅਨਮੋਲ ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸਪੋਰਟ ਮਿਲਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਸਭ ਲਈ?
अ, मेरी फैमिली ने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया। मेरे पेरेंट्स मुझे काफ़ी ज़्यादा मॉरल सपोर्ट प्रोवाइड करते थे जब मुझे डिप्रेस्ड फील होता था या जब मेरे टेस्ट्स में कम नंबर आते थे।
ਕਿੰਨਾਂ ਵੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਹੋਏ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅੱਗੇ ਆਉਣਾ?
अ, मेरे पापा अ, जो कि खुद भी एक कार्डियोलॉजिस्ट हैं, अ, उन्हें देखकर ही मेरा डॉक्टर बनने का मन था क्योंकि अ, उनकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है सोसाइटी में और वो सोसाइटी में काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन करते हैं लोगों की इतनी ज़्यादा हेल्प करके और लोगों की जान बचा कर।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ Dainik Savera TV ਤੇ ਮੈਂ ਹਰਮਨ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਿਹਨਤ ਰੰਗ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਅਜਿਹੀ ਹੀ ਮਿਹਨਤ ਨੇ ਰੰਗ ਦਿਖਾਇਆ ਅਨਮੋਲ ਗਰਗ ਦੀ, ਜਿਸ ਨੇ ਕਿ ਨੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਲੰਧਰ ਚੋਂ ਫਰਸਟ ਰੈਂਕ ਲਿਆ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸੈਕੰਡ ਰੈਂਕ ਤੇ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 19 ਰੈਂਕ ਤੇ ਆਏ ਨੇ। ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਅਨਮੋਲ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕ।
Thank you very much.
ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ?
मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है और एक्साइटेड फील हो रहा है।
ਇਸ ਰੈਂਕ ਤੇ ਆਉਣ ਦੀ ਉਮੀਦ ਸੀ ਜਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕੁਛ?
मेरा पेपर तो अच्छा गया था तो इसलिए मुझे अच्छी रैंक की उम्मीद थी, लेकिन इतनी अच्छी रैंक की उम्मीद नहीं थी। अ, इतनी अच्छी रैंक ने मुझे काफ़ी अच्छा सरप्राइज़ दिया था।
ਕਿਵੇਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੇ ਸੀ ਅਨਮੋਲ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੀ?
मैंने अ, कभी भी अपनी क्लासेस नहीं मिस की और कोई टेस्ट नहीं मिस किया। मैं अपनी क्लासेस पर पूरा फोकस करता था और जो उनमें पढ़ाया जाता था उन्हें घर आकर अच्छे से रिवाइज़ करता था। मैं अपने डाउट्स पेंडिंग नहीं होने देता था और टीचर्स से उन्हें टाइम टू टाइम सॉल्व करवाता रहता था। और अ, मैं टेस्ट देने के बाद टेस्ट की गलतियों को अच्छे से एनालाइज़ करता था और ये ध्यान रखता था कि मेरी एक बार जो गलती होगी उसे मैं रिपीट ना करूँ कभी भी।
ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਚਿੰਗ ਕਿੱਥੋਂ ਲਈ ਹੈ?
मैंने आकाश जालंधर से कोचिंग की थी।
ਅਨਮੋਲ, ਫੈਮਿਲੀ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸਪੋਰਟ ਮਿਲਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਸਭ ਲਈ?
अ, मेरी फैमिली ने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया। मेरे पेरेंट्स मुझे काफ़ी ज़्यादा मॉरल सपोर्ट प्रोवाइड करते थे जब मुझे डिप्रेस्ड फील होता था या जब मेरे टेस्ट्स में कम नंबर आते थे और मुझे समझाते थे कि ये सब बहुत छोटी चीज़ें हैं और मेरा गोल बहुत बड़ा है जिस पर मुझे फोकस्ड रहना है और अगर मैं फोकस्ड रहूँगा और मेहनत करता रहूँगा तो अल्टीमेटली मुझे सक्सेस मिल ही जाएगी।
ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਦੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਨੰਬਰ ਘੱਟ ਆਉਣ ਤੇ ਘਰੋਂ ਡਾਂਟ ਵੀ ਪਈ ਹੋਵੇ?
नहीं, एक्चुअली उल्टा ही होता था कि मैं ज़्यादा दुखी होता था अ, कम नंबर आने पर और मेरे पेरेंट्स मुझे चीयर अप करते थे कि कुछ नहीं होता, एक ही टेस्ट है और वैसे भी इन टेस्ट्स के मार्क्स नहीं मैटर करते, मेन टेस्ट में कैसा आप परफॉर्म करते हो वही मैटर करता है। तो ये काफ़ी इंस्पिरेशनल था मेरे लिए।
ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਕੌਣ ਹੈ? ਇਸ ਸਭ ਲਈ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿਹਦੇ ਕਿੰਨਾਂ ਵੱਲ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਹੋਏ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅੱਗੇ ਆਉਣਾ?
अ, मेरे पापा जो कि खुद भी एक कार्डियोलॉजिस्ट हैं, उन्हें देखकर ही मेरा डॉक्टर बनने का मन था क्योंकि उनकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है सोसाइटी में और वो सोसाइटी में काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन करते हैं लोगों की इतनी ज़्यादा हेल्प करके और लोगों की जान बचा कर।
ਅਨਮੋਲ, ਇੰਨੇ ਚੰਗੇ ਰੈਂਕ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਕਿਸ ਸਟਰੀਮ 'ਚ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ?
अभी तो मेरा पूरा फोकस एमबीबीएस करने पर ही है और एमबीबीएस करते दौरान मुझे हर एक स्ट्रीम का अच्छा एक्सपोजर मिलेगा और तभी मैं अच्छे से डिसाइड कर पाऊँगा कि मैं किस स्ट्रीम में स्पेशलाइजेशन करना चाहता हूँ।
ਤੇ ਅ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਟੌਪ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੁੱਲੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋਗੇ?
मैं एम्स दिल्ली जाना चाहता हूँ।
ਤੇ ਅ, ਤੁਸੀਂ ਅ, ਜੋ ਕੋਚਿੰਗ ਲਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਟਾਈਮ ਲੈਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਵਾਸਤੇ?
अ, मेरा कोई फिक्स्ड शेड्यूल नहीं था, लेकिन मैं अपने पेंडिंग काम के अकॉर्डिंग अपने शेड्यूल को एडजस्ट कर लेता होता था और अपना काम पेंडिंग नहीं होने देता था। तो मेरा study time eight to twelve hours के बीच में वेरी करता होता था।
ਡੇਲੀ ਰੂਟੀਨ 'ਚ ਅ, ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਦੇ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ, ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਕਿੱਦਾਂ ਸਟੱਡੀ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਆਪਣਾ?
अ, मैंने कभी भी अपनी स्लीप पर नहीं कॉम्प्रोमाइज़ किया क्योंकि अ, अगर मैं अच्छे से सोता नहीं था तो मैं दिन में एनर्जेटिक नहीं रहता था और उस एफिशिएंसी से पढ़ नहीं पाता था। इसलिए मैं रात में ग्यारह बजे के आसपास सो जाता था और सुबह छः बजे के आसपास उठता था। मतलब मैं सात घंटे पूरा पूरा सोता था। उसके बाद तो दिन में खाना खाने और थोड़ा बहुत रेस्ट करने के अलावा मैं पूरे टाइम पढ़ता ही होता था और कोचिंग जाता था।
ਸਟੱਡੀ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕੀ ਨੇ ਸ਼ੌਂਕ ਤੁਹਾਡੇ?
मुझे रनिंग और स्विमिंग का बहुत शौक़ है।
ਤੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਕਦੀ ਗਏ ਹੋ ਬਾਹਰ?
अभी जब तक नीट नहीं हुआ था तब तक तो बहुत कम बाहर जाते थे, सिर्फ अगर किसी का बर्थडे है तभी बाहर जाते थे, लेकिन अभी नीट के बाद मैं अपने सारे शौक़ पूरे कर रहा हूँ।
ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਸਟੱਡੀ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਨਾ ਦਈਏ, ਘੁੰਮਣ ਲਈ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ?
मन तो बहुत करता था लेकिन स्टडी का लोड इतना ज़्यादा था कि मैं जा नहीं पाया, लेकिन इसमें मेरी फैमिली ने भी मेरा काफ़ी साथ दिया और ताकि मुझे अकेला ना महसूस हो, वो खुद भी कहीं घूमने नहीं गए और वो खुद भी पूरे टाइम मेरे साथ रहे।
ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਹਰ ਕੋਈ ਐਕਟਿਵ ਹੈ, ਹਰ ਬੱਚਾ ਜੋ ਹੈ ਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਚਲਾ ਹੀ ਰਿਹਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਐਕਟਿਵ ਹੋ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ?
मैंने नीट से पहले जो अपने प्रिपरेशन टाइम में तो बिल्कुल भी सोशल मीडिया नहीं यूज़ किया, लेकिन अभी नीट के बाद ही मैंने सोशल मीडिया थोड़ा यूज़ करना शुरू किया है।
ਸਟੱਡੀ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਕਦੀ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਦੇਖ ਲੈਂਦਾ ਜਾਂ ਫੋਨ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੇ?
मेरा मन तो बहुत करता था लेकिन फिर मुझे अपना गोल याद आ जाता था और उसके लिए फिर मुझे पता था कि मुझे चीज़ों को सैक्रिफाइस करना पड़ेगा।
ਅੱਛਾ ਅਨਮੋਲ, ਸਟੱਡੀ ਦੌਰਾਨ ਕਿਹੜੀਆਂ-ਕਿਹੜੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ?
सबसे बड़ी मुश्किल तो यही थी कि कई बार मेरे टेस्ट्स में कम नंबर आते थे और कई बार मेरा कोर्स काफ़ी पेंडिंग हो जाता था और बैकलॉग हो जाता था और मुझे काफ़ी डिप्रेस्ड और डिसहार्टेंड फील होता था और मन करता था कि सब छोड़ दूँ। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो यही थी कि मैं फिर टाइम टू टाइम अपने आप को एनकरेज करता था और मेरे पेरेंट्स भी इस चीज़ में मेरी काफ़ी हेल्प करते थे और मेरे टीचर्स भी मुझे काफ़ी समझाते थे कि छोटी मुसीबतों से डरना नहीं है और अपने गोल को ध्यान में रखना और मेहनत करते रहना है ताकि फिर आपको सक्सेस मिल सके। तो फिर मेन तो यही दिक्कत थी कि कभी डिसहार्टन नहीं होना और अपने आप को हमेशा मोटिवेटेड रखना है।
ਅਨਮੋਲ, ਆਪਣੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਬਾਕੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ?
मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि कंसिस्टेंटली पढ़ाई करनी चाहिए और अपनी क्लासेस पर बहुत अच्छे से फोकस करना चाहिए और एन पे खासकर फोकस करना चाहिए नीट की प्रिपरेशन के लिए।
ਇੱਕ ਅਨਮੋਲ, ਜਦੋਂ ਅ, ਕਰੋਨਾ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆਇਆ ਸੀ, 2 ਸਾਲ ਤੱਕ ਕਾਫੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਆਈਆਂ, ਤੇ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਨਾਲ ਜੂਝਣਾ ਪਿਆ?
सबसे बड़ी मुश्किल तो यही थी कि दसवीं तक मुझे टोटली ऑफलाइन स्टडीज़ की आदत थी और ग्यारहवीं में कोविड के कारण स्टडीज़ कम्प्लीटली ऑनलाइन हो गई थी, जिसकी वजह से शुरू में मुझे काफ़ी दिक्कतें आ रही थी, लेकिन धीरे धीरे मैंने अपने आप को कस्टम कर लिया ऑनलाइन मोड की तरफ और इसमें आकाश जालंधर ने मेरी काफ़ी हेल्प की। उन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से ऑनलाइन क्लासेस कंडक्ट करवाई और हमारे डाउट्स अच्छे से सॉल्व किए। जब ऑनलाइन क्लासेस शुरू हुई थी तब मुझे शुरू में काफ़ी दिक्कतें आ रही थी, लेकिन मेरे पेरेंट्स ने मुझे सारा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर प्रोवाइड करवाया, जैसे बेस्ट इंटरनेट प्रोवाइड करवाया, कंप्यूटर दिलवाया और क्योंकि मैं पूरे टाइम घर पर रहता था और काफ़ी डिप्रेस हो जाता था कहीं बाहर ना जाने की वजह से और किसी से ना मिलने की वजह से, तो उसमें मेरे ब्रदर और पेरेंट्स ने मुझे काफ़ी मोटिवेट किया और मेरा काफ़ी एंटरटेनमेंट करते थे वो, ताकि मैं मोटिवेटेड रहूँ और डिप्रेस ना हूँ।
ਅਨਮੋਲ, DainikSavera ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅੱਗੇ ਵਧਦੇ ਰਹੋ। ਤੇ ਸਨ ਅਨਮੋਲ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਵੀ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਪ੍ਰਭਜੋਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਰਮਨ, DainikSavera TV।